अगर आपकी गर्लफ्रेंड आपको छोड़ के चली जाए तो इस सदमे से कैसे बाहर निकलना है ये बताया shivam malik ने अपनी खुद की ट्रू स्टोरी से। जरा ध्यान से सुनिएगा shivam malik इस जंजाल से कैसे बाहर निकले।
बड़ा दुख होता है जब किसी इंसान से आप कनेक्ट होते हो, जुड़ जाते हो, खाते पीते हो साथ में और फीलिंग्स जुड़ती है, अपने दिल की बातें उसके साथ करते हो, बहुत साल उसके साथ स्पेंड करते हो और एक टाइम ऐसा आता है जब वो इंसान तुम्हें छोड़ देता है या चला जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
दिक्कत ये नहीं है कि छोड़ दिया चला गया, वो भी चलो दुख दर्द झेल ले इंसान, पर असली दिक्कत यह है कि आपके होते हुए वो किसी और के पास चला गया, किसी और लड़के या किसी और लड़की या चीट वगैरह या ऐसा कुछ कर दिया।
हम्म।
तो उस टाइम पे जाके भूख, प्यास, नींद, ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा डिप्रेसिंग है, टेंशन में।
हम्म।
टाइम लगता है उन चीज़ों से बाहर निकलने में, उभरने में। सात साल का रिलेशनशिप था मेरा।
ऐसे कैसे? मतलब तब तो आप शायद अपने पीक पर थे।
हाँ, वही है, बस उसे मैटर नहीं करते होंगे पैसे या फॉलोअर्स। बट मैं ये कहूँगा कि एक इंसान की फितरत होती है और ये जो जनता बोलती है कि पास्ट से जज नहीं करना चाहिए, रियलिटी ये है कि इंसान का पास्ट देख के तुम बता सकते हो कि वो फ्यूचर में कैसा रहेगा, कि वो प्रेजेंट में कैसा रहेगा।
हम्म।
वो कुछ अलग बन के आपसे झूठे-झूठे वादे कर सकता है कि मैं सही रहूँगी, आगे मैंने पहले ऐसे कर लिया, अब मैं सुधर चुकी हूँ, पर चोर चोरी से जा सकता है, हेरा फेरी से नहीं।
हम्म।
ये धोखे वाली फितरत दो तीन जगह से आती है। माँ बाप की परवरिश से भी आती है, जेनेटिक्स में भी होती है, और इंसान की जो आदतें हैं, जैसे उसका दोस्त है, जैसे सर्कल है, जैसे एक इंसान सही है और चार गलत हैं उसके आसपास, वो आवारागर्दी, उल्टी सीधी बातें, इन चीज़ों में ध्यान रहता है, तो सीधे वाला भी इंसान पाँच महीने सही रह सकता है, छः महीने, सात महीने, वो धीरे धीरे करके भी ना वो उनकी तरह घुलना मिलना शुरू हो जाता है।
हम्म। हम्म।
वो कहते हैं ना, वो ख़राब हो जाता है एक एप्पल, बाकी ख़राब के साथ रख देते हैं।
हम्म।
तो तो ये चीज़ें हुई, मुझे पता लगी कि वो ठीक नहीं है लड़की मिल रही, और इतने साल साथ में बिताने के बाद, सात साल बहुत बड़ा टाइम होता है।
हम्म। हम्म। पहले तो आप मिले कैसे और कौन से सन में मिले?
2013 तो घर के आसपास रहते थे तो मिल लिए, दोस्ती यारी हुई।
कैसे मिले?
फेसबुक का फेसबुक का टाइम था उस टाइम, वहाँ INSTAGRAM वगैरह ज़्यादा इतना नहीं था।
ठीक है। ठीक है।
धीरे धीरे बात हुई और और उसने प्रपोज करा मुझे और ठीक है, बढ़िया, अच्छे मोमेंट थे, साथ में रहे।
हम्म। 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 हम्म।
उसका पास्ट कुछ बेहतरीन नहीं था, अच्छा नहीं था, बट वही बहुत ज़्यादा रिलेशनशिप्स होना, बहुत ज़्यादा लड़के होना।
हम्म। कैसे?
मैं भी ऐसा था कि चार लोगों ने जो कहा उनकी बातें सुनी और चल दिया, कि बच्चा ही था यार, सत्रह अट्ठारह साल का था, माँ के पेट से कौन समझदार हो गया है।
ओके। हम्म।
धीरे धीरे जब एक्सपीरियंस लेते हैं, चीज़ों को समझते हैं, सही होता है।
हम्म।
जब उसने प्रपोज करा और मुझे उसके बारे में पता भी था और दोस्तों से पूछा जाके, भाई भाई ऐसे ऐसे बोल रही है यार, बंदी लाइन मार रही है, आई लव यू बोल रही है।
हम्म। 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 हम्म।
दोस्तों ने बोला अबे साले लड़की आई लव यू बोल रही है तुझे गोद <laughs> भाई बना ले बंदी बना ले।
हम्म। हम्म।
तो मैं कहा यार बना लूँ क्या सच में? हाँ बना ले।
हुँ।
वो बच्चा था यार, क्या सत्रह साल का नाबालिग।
हुँ, हुँ।
<laughs> मैं बता रहा हूँ चोर चोरी से जा सकता है, हेरा फेरी से नहीं। उसने बीच बीच में करी हरकतें, वो ऐसी मेरे सामने आती रही चीज़ें, मैं इग्नोर करता, भूलता, ये वो।
हुँ।
मुझे ऐसा था कि जब एक इंसान के सामने मैं सारी बातें अपने दिल की बोल चुका हूँ, उसे अपना पूरा आत्माओं तक मान चुका हूँ, तो ऐसा ना हो कि उसने कुछ गलती करी और मैं एकदम लड़ाई करूँ और हम जुदा हो जाएं एक दूसरे से।
हुँ।
मतलब मैं उसे चाहता नहीं था वो जाए छोड़ के, तो मैं सहता रहा। सास
मतलब किस तरह की चीज़ें थी कि वो दूसरे लड़कों से बात करती थी, ये सब चलता था?
हाँ, हम्म, गहरे लेवल तक।
हुँ। हुँ। ओह!
हम्म।
मतलब फिज़िकल इंटीमेटी इंटीमेसी भी थी वहाँ पे?
हाँ, बस छोड़ो किसी के बारे में क्या बोलना है ऐसे, पर समझ तो गई जनता मैं क्या कहना चाह रहा हूँ।
हुँ।
उसका इंस्टा मेरे फ़ोन में लॉगिन था, ऐसे ही प्यार मोहब्बत में कर लेते हैं ना।
हुँ।
तो मैंने देखा INSTAGRAM खोल के वो किसी और लड़के से चैट कर रही थी, और जब अगले दिन मिलने आती मुझसे वो चैट डिलीट होती तो, पर मैं पहले ही रात सारी पढ़ लेता, और जब एक दो बजे वो चैट्स पढ़ रहा होता तो तकिया था जो वो सूखे से गीला हो जाता आंसुओं से।
हुँ। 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 हुँ।
मज़ा आता उस चीज़ में भी, कबीर सिंह वाली फील लेने में भी। <laughs> और भाई धीरे धीरे करके मुझे चीज़ें समझ आई कि वो लड़की सही नहीं है, शादी तो गलत लड़की से करने जा रहा है।
हुँ।
वो बढ़िया है यार, कोई गलत इंसान ज़िंदगी से गया तो कुछ अच्छा आएगा, साईं बाबा साथ देंगे, सब बढ़िया होगा।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
एक लड़का बेचारे का जब दिल टूटता है तो वो लड़का ऐसे वही रणबीर कपूर ने कही थी, पेट निकाल लेता है और ऐसे परेशान होता है, शराब वराब पीनी शुरू कर देता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
लड़की क्या, और ये चीज़ हुई मेरे साथ भी।
हुँ, हुँ।
जब ब्रेकअप हुआ तो एक डेढ़ साल तक अभी अभी तक भी मुझे, मैं बंदी बंदियों से लड़कियों से बात करने का मन नहीं करता। ऐसा करता कि भाई एक बार दिल टूट गया, मेरे बस की नहीं है वो चीज़, दोबारा से कौन मेहनत करेगा प्यार व्यार।
हुँ, हुँ।
वो क्या, वो तो ब्रेकअप के बाद अपना थोड़ी सी मोटी थी, पतली सी हुई, शेप में आई, नया लड़का पटाया, चल दी, अगला shivam malik तैयार।
हुँ। वो दुःख नहीं हुआ कि यार मैं इतना अच्छा कर रहा हूँ लाइफ में, इतने फॉलोवर्स हैं मेरे, इतने लोग जानते हैं मेरे को।
हम्म। भाई देखो, आपने आपने स्टारबक्स से कॉफ़ी मंगाई, चार सौ रुपये खर्च करे सपोज, उसके अंदर मक्खी निकल गई, तो मक्खी उठा के फेंक दी ना यार, अब बढ़िया की बढ़िया दिख रही है, ठीक है, अब वो निकल के चली गई, बढ़िया साफ सुथरी चीज़ मेरे सामने है और बढ़िया चीज़ इंतजार कर रही है।
हुँ। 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 हुँ।
क्या पछतावा उस चीज़ के लिए जो चीज़ बेकार ही थी हमारे लिए।